नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। इस वीडियो में देखेंगे मध्यकालीन क्षेत्रीय राज्य से टॉप 22 प्रश्न जो आपके एग्जाम्स के लिए बनते हैं। तो पूरा वीडियो आप ध्यान से देखिए क्योंकि एक एक प्रश्न आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों इन प्रश्नों में आपको किसी भी प्रश्न का उत्तर मालूम हो तो आप कमेंट करके बताइएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विजयनगर राज की स्थापना किसने की थी? उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन, संगम वंश ने। तो देखिए विजयनगर राज की स्थापना संगम वंश के शासक हरिहर एवं बुक्का ने की थी। कब की थी? 1336 ईस्वी में। इसे भी आप ध्यान में रखिएगा। विजयनगर राज की स्थापना संगम वंश के शासक हरिहर एवं बुक्का ने की थी। कब की थी? 1336 ईस्वी में। नेक्स्ट, विजयनगर के शासकों ने किसे प्रोत्साहित किया था? तो देखिए विजयनगर के शासकों ने तमिल, तेलुगु और संस्कृत को प्रोत्साहित किया था। यानी कि इस क्वेश्चन का उत्तर होगा सी नंबर ऑप्शन, विजयनगर के शासकों ने तमिल, तेलुगु और संस्कृत को प्रोत्साहित किया था। और साथ में आप ये भी याद रख सकते हैं, ये कन्नड़ को भी प्रोत्साहित किया था। नेक्स्ट, गोवा के महत्वपूर्ण किले को बहमनियों से छीनने वाला प्रथम विजयनगर शासक कौन था? उत्तर होगा ए नंबर ऑप्शन, हरिहर द्वितीय। तो देखिए गोवा को बहमनियों से सबसे पहले छीनने वाला प्रथम विजयनगर शासक हरिहर द्वितीय था। और एक बात ध्यान में रखना है, 1377 ईस्वी में, कब? 1377 ईस्वी में हरिहर द्वितीय ने बहमनी सुल्तान मुजाहिद की मृत्यु के कारण हुई अव्यवस्था का लाभ उठाकर गोवा को जीता था। नेक्स्ट, 1420 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य में आने वाले इटली के यात्री का नाम था? उत्तर होगा B number option, Niccolo de Conti. तो देखिए 1420 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य में आने वाला इटली का यात्री निकोलो डी कोंटी था, जो देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था। दोस्तों ये सब प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप सबको बढ़िया से देखते चलिए और याद भी करते चलिए। नेक्स्ट, कृष्णदेव राय किस राजवंश के शासक थे? तो देखिए कृष्णदेव राय विजयनगर राजवंश के शासक थे, यानी कि इस क्वेश्चन का उत्तर होगा डी नंबर ऑप्शन। तो देखिए कृष्णदेव राय का राज्यरोहण 1509 ईस्वी में किया गया था और उन्होंने 1529 तक शासन किया था और वे विजयनगर साम्राज्य का महानतम राजा एवं भारत के महान शासकों में से एक था। ध्यान में रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट, कृष्णदेव राय ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? उत्तर होगा D number option, Amuktamalyada. Krishnadev Raya ने अमुक्त माल्यद पुस्तक लिखी थी। और एक बात आपको ध्यान में रखना है, कृष्णदेव राय के शासनकाल को तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग कहा गया है और इनके राज दरबार में तेलुगु साहित्य के 8 सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे, जिन्हें अष्टदिग्गज कहा जाता है। नेक्स्ट, तेलुगु कृति अमुक्त माल्यद का लेखक कौन था? तो देखिए तेलुगु कृति अमुक्त माल्यद का लेखक कृष्णदेव राय था, यानी कि इस क्वेश्चन का उत्तर होगा D number option Krishnadeva Raya. Next, Amuktamalyada किसका कार्य है? मोस्ट इंपोर्टेंट है, अमुक्त माल्यद किसका कार्य है? उत्तर होगा बी नंबर ऑप्शन कृष्णदेव राय का। अमुक्त माल्यद कृष्णदेव राय का कार्य है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी साहित्यिक कृति कृष्णदेव राय ने लिखी थी? तो देखिए इनमें से अमुक्त माल्यद जो है ये कृष्णदेव राय ने लिखी थी, ऑप्शन डी। नेक्स्ट, विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान में रखिएगा कि विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल हम्पी कहते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का उत्तर होगा सी नंबर ऑप्शन हम्पी। तो देखिए मध्यकालीन के विजयनगर को आजकल हम्पी के नाम से जाना जाता है। और एक बात ध्यान में रखना है, हम्पी को यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों की सूची में सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट, हम्पी के स्मारकों के समूह का निर्माण किसने किया? उत्तर होगा ए नंबर ऑप्शन हरिहर और बुक्का। तो देखिए हम्पी के खंडहर विजयनगर साम्राज्य की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं और विजयनगर काल में बने इस शहर में स्मारकों के समूह के निर्माण का श्रेय हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों को दिया जाता है। नेक्स्ट, तालीकोटा की प्रसिद्ध लड़ाई कब हुई थी? उत्तर होगा ए नंबर ऑप्शन पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। तो देखिए तालीकोटा की लड़ाई पंद्रह सौ पैंसठ में हुई थी, किनके बीच हुई थी? विजयनगर साम्राज्य और दक्षिण के राज्यों के बीच हुआ था पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में तालीकोटा की लड़ाई। नेक्स्ट, मरमर विधि से गोल गुंबज का निर्माण किस शासक द्वारा किया गया था? उत्तर होगा B number option Muhammad Adil Shah द्वितीय। तो देखिए कर्नाटक राज्य के बीजापुर में स्थित गोल गुंबज के निर्माण का कार्य बहमन शासक मोहम्मद आदिल शाह द्वितीय के शासनकाल में किया गया था, लेकिन इनका पूरा निर्माण जो है अली आदिल शाह द्वितीय के शासनकाल में हुआ था। और एक बात ध्यान में रखना है, मोहम्मद आदिल शाह द्वितीय का मकबरा कहा जाता है किसे? गोल गुंबज को। नेक्स्ट, निम्नलिखित बहमन शासकों में से बीजापुर में प्रसिद्ध गोल गुंबज का निर्माण किसने किया था? ये पहले ही मैंने आपको बताया था कि मोहम्मद आदिल शाह ने बीजापुर में गोल गुंबज का निर्माण कराया था। तो ध्यान में रखिएगा, मोहम्मद आदिल शाह बीजापुर में प्रसिद्ध गोल गुंबज का निर्माण किया था। नेक्स्ट, गोल गुंबज कहाँ है? तो ये आप अच्छी तरीके से जानते हैं, गोल गुंबज कहाँ है? कर्नाटक के बीजापुर में। ध्यान में रखिएगा, गोल गुंबज कहाँ है? बीजापुर में। और ये प्रश्न कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट, बीजापुर अपनी किस चीज़ के लिए जाना जाता है? तो आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं बीजापुर किस लिए जाना जाता है? गोल गुंबज के लिए जाना जाता है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट।
निम्नलिखित में से किसने बीदर में मदरसे का निर्माण कराया था? तो देखिए बीदर में मदरसे का निर्माण महमूद गवा ने करवाया था, ऑप्शन बी। तो देखिए बीदर में मदरसे का निर्माण महमूद गवा ने करवाया था और महमूद गवा मोहम्मद तृतीय, क्या बोला मैंने, मोहम्मद तृतीय के शासनकाल में ख्वाजा जहां की उपाधि धारण की थी। किसने धारण की थी? महमूद गवा। और महमूद गवा ने बीदर में एक महाविद्यालय की स्थापना की और महमूद गवा खुद भी विद्वान था। और एक बात ध्यान में रखना है, महमूद गवा रौजत उल इंसा और दीवान ए अस्र नामक दो पुस्तकों की रचना की है। नेक्स्ट, चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ यानी कि टावर ऑफ विक्ट्री किसने बनवाया था? तो इसको भी ध्यान में रखिएगा, राणा कुंभा ने विजय स्तंभ यानी कि टावर ऑफ विक्ट्री का निर्माण करवाया था, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? तो देखिए विजय स्तंभ का निर्माण राणा कुंभा ने कराया था, यानी कि इस क्वेश्चन का उत्तर होगा A number option Rana Kumbha. Next, Chittor का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका भी उत्तर होगा राणा कुंभा, यानी कि कीर्ति स्तंभ राणा कुंभा ने बनवाया था, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने बीजापुर में स्वतंत्र शासन की स्थापना की थी? उत्तर होगा सी नंबर ऑप्शन आदिल शाही। तो देखिए आदिल शाही का पूरा नाम यूसुफ आदिल शाही था और इन्होंने चौदह सौ नवासी ईस्वी में बीजापुर में आदिल शाही राजवंश की स्थापना की थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। ये आदिल शाही जो है बीजापुर में स्वतंत्र शासन की स्थापना की थी। कब की थी? चौदह सौ नवासी ईस्वी में। नेक्स्ट, सुविख्यात कोहिनूर हीरा किस खान से निकाला गया था? तो आपको पता ही होगा ये कोहिनूर हीरा जो है गोलकुंडा खान से निकाला गया था, यानी कि इस क्वेश्चन का उत्तर होगा डी नंबर ऑप्शन, गोलकुंडा खान से कोहिनूर हीरा निकाला गया था। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और जो भी आपके मन में विचार हो वो कमेंट करके बताइएगा। और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करने के बाद बगल में बनेगा Bell icon यानी कि घंटे, उसको भी जरूर प्रेस कर दें, यानी कि घंटे को जरूर दबा देना है ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you, और अपना सुझाव कमेंट करके जरूर बताइएगा।